ठीक है? बहुत ज़बरदस्त minitractor बहुत ज़बरदस्त।
अरे भाई साहब रोक लो रोक लो। अरे रोक लो। भाई साहब ऐसे ही घुमा रहे हो रोटावेटर चलाना नहीं आता क्या मतलब?
भाई साहब आता है पर इसकी पावर देख रहे हैं हम कैसी है। और जो आईमैक कंपनी ने आईमैक कंपनी ने ये minitractor को तैयार किया है, काफ़ी पावरफुल, काफ़ी ज़बरदस्त तरीके का है।
पावर चला के थोड़ी दिखेगी। और किसान भाइयों ये भगा रहे हैं दूसरे गियर में।
रिवर्स गियर आएगा इसमें, हाई लो आएगा और पीटीओ यहाँ पे देखेंगे 540 अप टू 1000 बिल्कुल जनरेट करेगा पीटीओ।
ठीक है। अच्छा। मतलब पावर जनरेट करता है। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Awadh live kheti में। किसान भाइयों, आज हम आपके साथ फिर से उपस्थित हैं एक नई और शानदार वीडियो लेके। किसान भाइयों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से स्वदेशी ट्रैक्टर के बारे में बात करने वाले हैं। ये जो minitractor आप मेरे पीछे देख पा रहे होंगे, ये जो ट्रैक्टर है ये भारत में बनाया गया है। इसका यानी कि एक नेट बुल्ट भी जो है कहीं बाहर से नहीं लाया गया, सारा चीज जो है भारत का ही है। किसान भाइयों, आज हम आ पहुंचे हैं सूरत गुजरात के अंदर में। जिस जगह पे अभी हम खड़े हैं ये जगह का नाम है महुआ। और किसान भाइयों, अगर कंपनी की बात करूं, कंपनी का नाम है आईमैक कंपनी agriculture. ये हमारे किसान भाइयों के लिए तरह-तरह के power weeder and mini tractor जो है तैयार कर रही है। हम आपको कंपनी के ऑनर मिस्टर आईजे मिश्रा जी से मिलाएंगे। नमस्कार सर, कैसे हैं आप?
नमस्कार जी, नमस्कार। एकदम बढ़िया सर।
आ, सर पहले तो अपना एक छोटा सा परिचय हमारे फार्मर्स को दीजिए थोड़ा सा।
आपके चैनल के माध्यम से आपके सभी व्यूअर को और भारत के सभी किसान साथियों को मेरा सादर प्रणाम, नमस्कार। मित्रों, हमारा नाम है आईजे मिश्रा, हमारी कंपनी का नाम है आईमेक कंपनी agriculture. यह स्थित है महुआ, डिस्ट्रिक्ट सूरत, गुजरात में।
जी। आ, जैसे कि सर अगर हम बात करें minitractor के बारे में, सबसे पहले अगर हम इस ट्रैक्टर की बात करें, जैसे आपने इसका नाम दिया है आईमैक वज्र डी आई सोलह सौ, आईमैक वज्र ही नाम क्यों रखा सर?
हाँ जी, हाँ जी, जी हाँ जी हाँ। एक्चुअल में देखिए, कोई शब्द जो है किसी अर्थ का पर्यायवाची होता है।
हम्म।
यह शब्द जब कोई वस्तु बनाते हैं या किसी बच्चे का ही नाम रखते हैं तो आप कुछ उसके फ्यूचर प्लान के बारे में समझते हैं कि इसका फ्यूचर क्या होगा, ठीक है ना।
हम्म। जी बिल्कुल, बिल्कुल सर,
कुछ मन में होता उसी प्रकार से उसका नाम रखा जाता है, नामकरण किया जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली बिल्कुल।
इस ट्रैक्टर को तैयार करने का उद्देश्य मात्र इतना है कि किसान की कैसी भी ज़मीन हो, किसी भी प्रकार की ज़मीन हो, अब भारत के किसी राज्य में हो, कोई भी किसान कहीं का भी इसे लेता है तो उसके हर कार्य को आसानी से यह पूरा करेगा।
हम्म। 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 हम्म।
ये वज्र के समान मजबूत होगा। वज्र एक कठोर, उसका वज्र का पर्यायवाची शब्द है कठोर।
जी।
जी जी बिल्कुल।
मज़बूत जिसे कहते हैं, तो उससे प्रभावित होकर इसका नाम वज्र दिया गया।
जी। अच्छा सर, अगर बात करें एचपी की, इसमें जो इंजन लगाया गया है वो कितने एचपी का है, ये ट्रैक्टर ही कितने एचपी का है सर?
हाँ जी जी। देखिए, ये 16 एचपी का डीजल इंजन है, बी एस सिक्स जनरेशन का, वाटर कूल्ड।
अच्छा,
और जैसे कि आप जानते हैं, अगर आप मैकेनिकल टूल्स में आएंगे या मशीनरी में आएंगे तो आपको मॉडल जो है दो शब्दों में दिए जाते हैं, एक अंक में और एक शब्द में।
एक शब्द में।
तो शब्द में इसका जो है मॉडल नाम है I make वज्र और अंक में है डी आई सोलह सौ डायरेक्ट इंजेक्ट।
बिल्कुल बिल्कुल सर। हम्म जी, मतलब दोनों चीज, दोनों चीज से अगर कोई किसान फार्मर पूछना चाहता है कि हमें आईमैक वज्र चाहिए या डी आई सोलह सौ चाहिए तो दोनों इंडिकेट हो जाएगा उसे।
हाँ जी, तो, तो, तो बिल्कुल इंडिकेट हो जाएगा। और डी आई का मतलब होता है डायरेक्ट इंजेक्टर।
जी।
अभी क्या है कि पहले जो होता था, पहले जो डीजल इंजन होते थे, पहले उनको चाबी देकर हीटर, हीटर उसमें दिया जाता था, इंजन को हीट करने के बाद सेल्फ लिया जाता था।
हम्म हम्म
लेकिन बहरहाल अभी वो सिस्टम चले गए, बी एस छठे जनरेशन में हम चल रहे हैं, काफ़ी टेक्नोलॉजी चेंज हो गई।
जी बिल्कुल।
तो अब जो है डायरेक्ट इंजेक्टर आ रहा है कि आपको चाबी लगाना, डायरेक्ट सेल्फ मारना है।
जी। अच्छा सर, अगर इसके इंजन की बात करूं, इंजन किस क्वालिटी का है, स्वदेशी इंजन है या विदेशी इंजन है, क्या है?
हाँ जी। देखिए, ये पूरे ट्रैक्टर की बात अगर हम करें तो पूरे ट्रैक्टर में किसी भी अन्य देश का, किसी अन्य कंट्री का कोई भी पार्ट का इस्तेमाल इसमें नहीं हुआ है।
हम्म बिल्कुल।
टोटल स्वदेशी है, टोटल भारतीय, टोटल हमारी फैक्ट्री में निर्मित है।
बिल्कुल।
दूसरी चीज़, इंजन की जहाँ तक बात करें, क्योंकि यह ट्रैक्टर सेगमेंट में आप हल्की क्वालिटी का इंजन डाल ही नहीं सकते और जो डाल रहे हैं उनकी फैक्ट्रियाँ बंद हो रही हैं, ठीक है ना।
हम्म हम्म बिल्कुल सर।
तो अगर आपको, जैसा कि उसके नाम है I make वज्र, तो उसके नाम के ही अनुसार इसमें इंजन दिया गया है।
हम्म जी।
तो निश्चिंत रहें कि इस इंजन में किसी प्रकार की समस्या आएगी, ऐसी कोई समस्या इसमें आनी नहीं।
अच्छा सर, इसके बोनट वगैरह की बात करूं, जो इसमें लोहा यूज किया गया है, बोनट तैयार किया गया है, या अगर फेंडर की ही बात क्यों ना करें, किस टाइप का लोहा यूज किया गया है सर?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। देखिए, लोहा तो सभी जगह जो भी ट्रैक्टर बनाने वाले हैं सबको लोहे का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा, लेकिन लोहा किस प्रकार का, बिल्कुल, तो आप हाथ लगाकर थिकनेस अगर देखेंगे, कहीं पर पूरी जोर लगाकर अगर हम यहाँ से धक्का देकर देखिए पूरा ट्रैक्टर हिलेगा, बट बोनेट इसका कहीं से दबेगा नहीं।
सर क्वालिटी भी तो होती है। जी बिल्कुल
जैसे कि अन्य अगर कहीं देखेंगे अन्य ट्रैक्टर सेगमेंट में, अगर आप उसको दबाएंगे तो यहाँ से दबेगा, यहाँ दबाएंगे तो यहाँ से भी दबेगा। इसको किसी भी एंगल से आप दबा के देख लीजिए, पूरा ट्रैक्टर हिल जाएगा लेकिन वो दबेगा नहीं। अच्छे थिकनेस एवं का जो है लोहे के इस्पात का प्रयोग किया गया है, जिससे जंग वगैरह न लगे, क्योंकि ट्रैक्टर है भाई, कभी बारिश में जुताई होगी, बारिश में खड़ा रहेगा, तो उन सब बातों का ध्यान देना आवश्यक होता है।
बिल्कुल। हाँ हाँ, वो तो वो तो बिल्कुल बिल्कुल फैक्ट। फिर फ्यूल टैंक सर कितने लीटर का लगा रखा है,
आ, इसका माइलेज बहुत ही अच्छा है, तो इसलिए फ्यूल टैंक बहुत बड़ा डालने की आवश्यकता नहीं।
क्या माइलेज करता है एक घंटे में सर?
देखिए, रोटावेटर फुल लोड देकर अगर आप चलाते हैं तो एक लीटर के अंदर रहेगा, 800 से 900 एम एल मैक्सिमम कंजेप्ट करेगा, बल्कि उसके नीचे करेगा, लेकिन हम 100-200 ग्राम ज़्यादा बता रहे हैं जिसे किसान हमें फ़ोन न करें।
बिल्कुल। देखिए सर, हमारी वीडियो में एक्चुअल ही बताइएगा, कुछ इधर उधर मत बताइएगा।
देखिए, हम जितनी बातें आपको बोलेंगे यह दावा है, गारंटी है, ठीक है।
जी बिल्कुल।
जो हम बोलेंगे उसका प्रैक्टिकल किसान यहाँ पर आकर भी कर सकता है। लेने के बाद अगर ऐसी कोई शिकायत है तो एक वीडियो हमको फुल टंकी करके उसमें हमको दिखाकर एक वीडियो इंडिकेट कर दे कि हाँ बिल्कुल बिल्कुल फुल करके वो बता दे, ज़्यादा खा लिया हम रिटर्न ले लेंगे।
दस लीटर का टैंक भी लगाओ। जी बिल्कुल। अच्छा सर, जैसे अगर एयर फिल्टर की बात करूं, जैसे कहते हैं कि कोई भी मशीन होती है, कोई भी ट्रैक्टर की अगर बात करें, ट्रैक्टर की जान होती है एयर फिल्टर, जहां से हवा पास होती है, तो किस टाइप का है ये?
हाँ जी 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 हाँ जी। देखिए, एयर फिल्टर ऐसा कुछ हम आपको नहीं बोलेंगे कि हमने कुछ बहुत बड़ा कुछ डाल दिया है।
हम्म
एयर फिल्टर आपको इंजन के कैपेसिटी अनुसार डालना होता है।
हम्म
जो इंजन की कैपेसिटी है, जितना उसको एयर चाहिए उतना ही देना होता है।
हम्म हम्म
अधिक एयर या अधिक डीजल या अधिक पेट्रोल डाल देने से इंजन अच्छा नहीं हो जाता है।
इंजन की कैपेसिटी अनुसार जितना उसको चाहिए उसके पर्याप्त मात्रा में एक स्टेनलेस स्टील अच्छा सा एयर क्लीनर इसमें दिया गया है और यह वॉशेबल है, यूज एंड थ्रो नहीं है, स्वदेशी है तो इसको धोकर वापस इसको बार बार इस्तेमाल आप करते रहिए, आपको नया डालने की जरूरत नहीं होगी।
हम्म। अच्छा सर अगर बात करें इसके हैंडल की पावर स्टीयरिंग है कैसी है सर इसके?
नहीं देखिए, पावर स्टीयरिंग क्या है कि ये ट्रैक्टर सेगमेंट ऐसा है कि किसान हमारे देहात में होते हैं, कुछ इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें जो है आज भी संभव नहीं है हमारे भारत में रिपेयर होने के लिए, ठीक है ना, हर जगह उसके कारीगर मौजूद नहीं है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सर सही बात। हम्म।
इसमें आ, स्वदेशी ही इसमें सादा ही पावर स्टीयरिंग दिया गया, बट इसके जो स्टीयरिंग बॉक्स है इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि आप स्वयं, मैं चाहूँगा कि एक हाथ से खड़े ट्रैक्टर को घुमा के देख लीजिए, आपको समझ में आ जाए।
हम्म।
पावर स्टीयरिंग की इसमें जरूरत आवश्यकता बिल्कुल नहीं है।
नहीं बिल्कुल इजी तो जी।
हाँ बिल्कुल ही जी, बिल्कुल जी। आप वहाँ से भी नहीं, यहाँ से भी हाथ डाल के एक उंगली से अगर घुमाएंगे तो ये देखिए पूरा घूम रहा है, ठीक है ना,
बिल्कुल बिल्कुल। मतलब अगर अभी इत, अभी इतना वैसे घूम रहा तो जब ट्रैक्टर स्टार्ट होता होगा तो और फ्री हो जाता।
बिल्कुल पानी जैसा, बिल्कुल पानी मक्खन जैसा हो जाता है। और दूसरी चीज़ क्या है कि एक्चुअल में क्या है, स्टीयरिंग जो है आपका गियर बॉक्स के अंदर जो पेनियन लगते हैं, क्राउन लगते हैं, उनकी क्वालिटी के ऊपर डिपेंड है आपने डिजाइन कैसे किया है, कितने यहाँ पर हल्की ताकत लगाएंगे वहाँ ज़्यादा ताकत निकलेगी गियर बॉक्स से।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा सर अगर इसके चेचिस की बात करूँ तो आ, किस टाइप का कैसे क्या डिज़ाइन किया गया है?
हाँ जी, ये कास्टिंग देखिए, हाई कार्बन कास्टिंग जो है बॉडी बनाई गई है इसकी। और चेचिस जो अगर बात करें, चेचिस बात करें तो इसमें फिर बिल्कुल टोटल ये यही इसी में तो सबसे ज्यादा देखिए गियर बॉक्स हाइड्रोलिक मेन चीज है।
अपनी मैन्युफैक्चरिंग है सर? हम्म। हम्म।
गियर बॉक्स हाइड्रोलिक को ही तैयार करने में हमको काफी नुकसान किया मैंने, बहुत सारा नुकसान करने के बाद तमाम प्रकार के गियर बॉक्स हाइड्रोलिक बनाने के बाद ही यह कंप्लीट हो पाया, जिसमें कि ये हंड्रेड परसेंट किसानों को रिजल्ट दे पाए।
हम्म। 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 अच्छा आ, सर अगर बात करूँ गियर की कितने रिवर्स हैं कितने फॉरवर्ड हैं और पीटीओ जो है आ, आ, क्या कैसे पावर जनरेट करता है क्या आरपीएम?
हाँ हाँ जी, देखिए ये इसमें कुछ आपको देखने की आवश्यकता नहीं, बड़े ट्रैक्टर जैसा ही है, three forward one reverse gear आएगा इसमें, हाई लो आएगा।
हम्म। ठीक है। अच्छा।
और पीटीओ यहाँ पे देखेंगे 540 अप टू 1000 बिल्कुल जनरेट करेगा पीटीओ।
मतलब पावर जनरेट करता है।
और डबल लिफ्टिंग ड्राफ्ट है आपका, जो है हाइड्रोलिक ट्रॉली का प्रयोग करना है तो उसके लिए हमने एक्स्ट्रा इसमें कनेक्शन दे रखा है, वहां से आप हाइड्रोलिक ट्रॉली यहाँ देखेंगे।
हम्म हम्म। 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 अच्छा जैसे अब आप हाइड्रोलिक की बात करें सर हाइड्रोलिक जो इसमें लगा हुआ है वो किस टाइप का हाइड्रोलिक लगा हुआ है सर?
हाँ जी, देखिए हाइड्रोलिक की अगर हम बात कर रहे हैं तो अब ये आप मान के चलिए, हम नीचे थोड़ा इसको कर देते हैं जिससे दिखे आपको।
हम्म। हम्म।
यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर एक्स्ट्रा हाइड्रोलिक ट्रॉली वगैरह का इस्तेमाल करना है तो ऑलरेडी कनेक्शन।
अच्छा जैसे यहाँ पे आपने इसको दे दिया है तो ट्रॉली तो कर ही पाएंगे।
हाँ जी, हाँ
जैसे इन फ्यूचर हमें छोटा रीपर फ्रंट पे चलाना हुआ तो हाइड्रोलिक लगाया तो हाइड्रोलिक रीपर भी चल जाएगा।
देखिए हाइड्रोलिक, हा, बिल्कुल हाइड्रोलिक जो है, हाइड्रोलिक रीपर जो है इसका, इसके यहाँ से कनेक्शन आगे ले लिया जाएगा। हाइड्रो नहीं, नहीं खुलेगा नहीं, वो वहाँ से पाइप आती है उसके साथ में।
अच्छा ये यहाँ से खुल के चला जाएगा क्या कहीं से? अच्छा यहाँ से पाइप आके यहीं कहीं लग जाएगी।
हाँ यहाँ पे बिल्कुल बिल्कुल ये जहाँ से ये निकला हुआ वहीं पर वो पाइप जोड़ दी जाएगी। और हाइड्रोलिक मतलब सॉरी ये आगे जो है रीपर ड्रिवन हो जाएगा और इसी प्रेशर से जो है आपका रीपर ऑपरेट हो जाएगा।
जी अगर वेट लिफ्टिंग की बात करूँ सर वेट लिफ्टिंग क्या कैपेसिटी है इसकी?
देखिए ये हम हाइड्रोलिक लिफ्टिंग जो है, लिफ्टिंग की अगर बात करें तो ये आराम से 1500 से 1800 केजी तक लिफ्ट कर लेगा, ठीक है ना।
हम्म।
लेकिन इसमें जो इक्विपमेंट्स पीछे लगने वाले हैं वो कोई भी 500 केजी के ऊपर के अधिक के लगते नहीं हैं, तो कोई दिक्कत ही नहीं है कि इसको कोई चीज़ लिफ्ट कर, इसको रोटावेटर लिफ्ट करना है कुछ भी आसानी से।
अच्छा। अच्छा अगर मान लीजिए अगर मान लीजिए ट्रॉली लगाते हैं इसमें ट्रॉली कितना वेट लाद के आगे पीछे ले जा सकती है?
हाँ जी, देखिए जो टोचन कैपेसिटी है, टोचन कैपेसिटी है सेफ़ साइड अगर आप इसको चलाते हैं तो 2000 से 2500 केजी ट्रॉली में लोड करके इसको खींच सकते हैं, ठीक है ना। इससे अधिक अगर लोड करते हैं तो आपने बड़े ट्रैक्टरों में भी देखा होगा, अधिक लोड करने के बाद क्या हो जाता है कि ट्रैक्टर आगे से ऐसे उड़ जाता है।
अच्छा, अगर पूरे ट्रैक्टर की बात करूँ वेट की, वेट कितना है इस पूरे ट्रैक्टर का?
हम्म। पूरे ट्रैक्टर का वेट जो है विदाउट अटैचमेंट ट्रैक्टर का वेट पाँच सौ चालीस के जी क्या? हाँ जी हाँ जी, पाँच सौ चालीस के जी।
540 केजी है जी। इसका 540। अच्छा, जैसे इसकी पीटीओ की हम बात कर रहे थे, रोटावेटर तो चलेगा ही चलेगा, अल्टरनेटर थ्रेशर वगैरह भी ऑपरेट हो ही जाएगा, पीटीओ और पानी वगैरह भी निकालना हो तो
हाँ जी हाँ जी, हंड्रेड परसेंट हंड्रेड। देखिए इसमें जो पीटीओ हमने दिया है वो बड़े ट्रैक्टर का ही है, ये जो आप देख रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल, इसमें पीटीओ जो दिया गया है, पीटीओ का जो थिकनेस है वो बड़े ट्रैक्टर में जो आता है वही है।
नहीं, इसीलिए मैंने सर क्वेश्चन किया ना आपसे, इसीलिए मैंने क्वेश्चन किया, इसीलिए मैंने क्वेश्चन किया।
बड़े ट्रैक्टर में जो होल्डर लगते हैं पीटीओ पर वही होल्डर इसमें लगे हैं, कुछ अलग का नहीं दिया गया है। और इसमें क्या है, 540 अप टू 1000 आरपीएम पीटीओ का है, तो इस पर आप इसे डायनेमो चला सकते हैं, वाटर पंप चला सकते हैं, एचटीपी पंप चला सकते हैं, थ्रेसर चला सकते हैं, कोई भी चीज़ इसके पीटीओ पर आप ऑपरेट कर सकते हैं।
हम्म जी। अच्छा, एक क्वेश्चन मेरा लास्ट है सर, जैसे अगर हम बात करें ट्रंच विधि से हमने गन्ना की खेती की है, तो अगर हम देखें इसकी साइज की, तो ये कितनी साइज है, कितनी साइज में है ये इस पूरी मशीन अगर देखा जाए तो?
हाँ जी, देखिए ये देखिए mini tractor बहुत सारे कंपनियां बना रही हैं, हम आपको दिखाना चाहेंगे। देखिए क्या होता है कि मल्टीपल यूज चाहिए किसानों को।
हम्म
अभी हम समझिए कि दो फसलों के बीच में, जैसे केले की फसल कर रहे हैं, गन्ने की कर रहे हैं, मिर्च की कर रहे हैं, बैगन की कर रहे हैं, तो क्या होता है कि भाई नॉर्मल जुताई के लिए तो चाहिए, क्योंकि गेहूँ और जो राइस बेल्ट है वो तो काम करना ही है, बट क्या है कि हमको मल्टी यूज चाहिए।
बिल्कुल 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 हाँ हाँ हाँ।
आज तक भारत में इतने कम्पैक्ट ट्रैक्टर को किसी ने बनाया नहीं, अगर बनाया होता तो आज हर घर में जो बैक रोटरी power weeder है उसकी जगह पर mini tractor चलता। रीज़न क्या है कि ये इसकी जो वेथ है, चौड़ाई है, वो अधिक होने की वजह से फसलों के बीच में वो चल नहीं पाता है। टायर से टायर की दूरी हमने 32 इंच पे कंट्रोल की है इसकी।
अच्छा सर, एक क्वेश्चन मेरा, जैसे आपने बैक रोटरी का ही नाम लिया, तो आमतौर पे अगर हम आ, अच्छी क्वालिटी की कोई बैक रोटरी लेने जाता है तो दो अस्सी दो सत्तर के आसपास मिलता है, तो अराउंड अगर बात करें ट्रैक्टर ही उसी रेंज के आसपास बीस तीस चालीस हज़ार लगा के एक्स्ट्रा अगर ऐसा ट्रैक्टर मिल जाए तो फिर क्या दिक्कत है?
हाँ जी, हाँ जी, जी जी जी।
प्राइस की बात करूँ तो क्या प्राइस अभी जा रही है इसकी?
देखिए समस्या कहाँ हो रही है कि जैसे जो किसान बुजुर्ग हो गए हैं, उनके घर में बच्चे यंग हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, घर में गांव में ही हैं, उनको खेतों में भेजा जाता है, वो जाते नहीं हैं, ठीक है ना।
जाते नहीं, वो तो फैक्ट है सर या
और पैदल चलने वाली कोई भी इक्विपमेंट्स हो उसको लेकर जाने में बच्चे जो है कतराते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
तो अब सपोज करिए जैसे आपने बैक रोटरी की बात की, एक ठीक ठाक बैक रोटरी अगर लेनी है आपको तो दो ढाई लाख ढाई लाख के आसपास, ठीक है ना।
बिल्कुल हाँ, ढाई लाख प्लस ही जाती है सर, समथिंग समथिंग।
तो उसको लेकर बोलिए जाने के लिए तो कोई भी यंग लड़का होगा जो पढ़ रहा है कक्षा आठवीं दसवीं में आपके घर का, वो जाता नहीं है।
हम्म बिल्कुल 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 नहीं जाएगा।
लेकिन उसी की जगह पर ये ट्रैक्टर आपके घर में पड़ा हुआ है, संडे घर पे लड़का बैठा उसको बोल दिए भैया चार बीघे ज़मीन है जुताई करके आ जा, बिल्कुल करेगा, शौक से करेगा, मौज में करेगा, ठीक है ना, बड़े खुशी से जाएगा, बल्कि वो चांस ढूंढता रहेगा कि हमको कब बोला जाए कि हम खेत में जाएं, ठीक है ना।
हम्म वो पूरा दिन करेगा काम, बिल्कुल करेगा। जी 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 जी
तो इंटरेस्टिंग भी कोई भी इक्विपमेंट्स जो है इंटरेस्टिंग भी होना चाहिए, जिसको चलाने में आनंद आए, इंटरेस्ट आए। काम करने का आनंद तभी है कि जब कोई चीज़ आपको सुकून दे।
जी बिल्कुल।
अगर सुकून नहीं दे रही है तो वह चीज़ लंबे समय तक आप यूज नहीं कर सकते।
हम्म बिल्कुल। प्राइस की बात करें सर तो इसकी क्या प्राइस रखा है अभी आपने?
देखिए प्राइस जो है डी आई सोलह सौ I make वज्र जो है वो सोलह एच में इंजन है, ठीक है ना।
हम्म। हम्म हम्म।
Hundred percent total make in India, कुछ भी पार्ट्स बाहर देश का नहीं है, हंड्रेड परसेंट बनावट। अगर इसकी छतरी वगैरह की बात करेंगे, आप आपने खुद प्रत्यक्ष अपने आंखों के सामने देख लीजिए, ये तीन लाख पाँच हज़ार रुपये में हम किसानों को दे रहे हैं पेन इंडिया।
जी बिल्कुल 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 बिल्कुल। अच्छा, इसके साथ इसके साथ कोई अटैचमेंट मिल सकता है?
अटैचमेंट इसके साथ हम कल्टीवेटर आपके आने की वजह से और कुछ रिक्वेस्ट था कि सर कुछ तो दीजिए हमको, तो इसलिए कल्टीवेटर सेवनटीन का सात पाल का कल्टीवेटर हम ऑलरेडी दोनों मॉडल पे हम फ्री दे रहे हैं।
जी जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी अच्छी और बेहतरीन जानकारी देने के लिए मेरे व्यूअर्स की तरफ से और मेरी तरफ से सर।
बहुत बहुत आपका धन्यवाद और आपके सभी व्यूअर को मेरा सादर प्रणाम, धन्यवाद। और आशा करता हूं कि आपके सभी क्वेश्चन के जवाब हम ठीक ठाक दे पाए होंगे।
जी बिल्कुल बिल्कुल सर, वो कमेंट में
अगर कुछ क्वेश्चन छूट गया है तो बिल्कुल आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, सवाल कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद sir.
Thank you, thank you very much.
तो किसान भाइयों, आज की जो वीडियो देख रहे थे वो आईमैक कंपनी से देख रहे थे। आईमैक कंपनी के ऑनर डायरेक्टर सर जो हैं, उन्होंने जो है इस ट्रैक्टर के बारे में शुरू से अंत तक जानकारी जो है। किसान भाइयों, जैसा कि मैंने इस ट्रैक्टर की जानकारी दी, जैसे बैक रोटरी की अगर हम बात करें, आमतौर पे अगर आप क्वालिटी वेस्ट बैक रोटरी लेने जाते हैं तो आपको ढाई लाख, दो लाख सत्तर हजार के आसपास में मिलती है। और इसी ट्रैक्टर की अगर हम बात करें तो आपको तीन लाख पाँच हजार रुपए में इसके साथ एक कल्टीवेटर भी मिल रहा है। और अगर बात करें इससे कम रेंज में भी जाना चाहेंगे तो चौदह एचपी में भी आपको यहाँ पे ट्रैक्टर मिल जाएगा, जो कि दो लाख नब्बे हजार के प्राइस में आपको देखने को मिल जाता है और उसके साथ भी आपको कल्टीवेटर मिल जाएगा। और किसान भाइयों, अगर, अ, अ, अगर बताना चाहूँ, अगर इसे आप खरीदना चाहते हैं तो डिस्प्ले पे एक नंबर चल रहा है, उस पर आप जो है कॉल करके अगर कोई जानकारी छूट रही है तो वो और भी जानकारी ले सकते हैं, सर से आपकी बात हो जाएगी। और बैक रोटरी सेगमेंट पे ना जाके आप mini tractor सेगमेंट पे जा सकते हैं, क्योंकि फ्यूल का माइलेज की बात करें अगर, और बैठ के चलने की भी सुविधा है, और अगर देखा जाए बैक रोटरी में तो आपको पीछे पीछे चलना पड़ता है, तो ये सारी सुविधाएं इसमें उपलब्ध हैं। और किसान भाइयों, अगर यहाँ से power weeder वगैरह भी लेना चाहते हैं तो टोटल power weeder का इनका हब है। अगर हम बात करें जिससे अभी आपको मिलाया था सर से, वो power weeder के जन्मदाता हैं, इतना आप मान के चलिए। और एक बात लास्ट क्वेश्चन में बता दूं, power weeder India में बनाया नहीं जाता है, ये आप ध्यान से सुन लीजिए और अपने दिमाग में बैठा लीजिए। केवल और केवल असेंबल किया जाता है और असेंबल में बहुत ज़्यादा लोग नहीं करते हैं। अगर बात करें एक परसेंट की तो एक परसेंट से भी कम लोग जो है power weeder को यहाँ पे असेंबल करते हैं, नहीं तो पेटी में पैक करके लेके आए डायरेक्ट किसान तक भेजते हैं। तो किसान भाइयों, मैं आशा करता हूँ आज की इस वीडियो में मैंने संपूर्ण और बेहतरीन जानकारी दी है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा किसानों के फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें। मिलूंगा फिर से इसी तरह की एक यूनिक और नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद। जय जवान जय किसान।